अभिनो की मौत का जिम्मेदार ठहराने वाली है अभिमन्यू को। कुछ इस तरह से अभिमन्यू पर इल्जाम लगाने वाली है अक्षरा और कहने वाली है बड़े पापा ने तुम्हें देखा था अभिनो को धक्का देती हुए। अभिमन्यू को समझ नहीं आता कि वो कहे भी तो क्या कहे यहाँ पर बहुत सारे सवालों के घेरे में आ जाता है एक तरीके से कट घरे में एक पाप फिर से वो खड़ा हो जाता है आप देखने वाले हैं कि अभिमन्यू अभिनो को बचाने की कोशिश करता है वो उसका हाथ प पूरी तरीके से तूट चुकी है अभी मन्यू को देखते ही अक्षरा काफी जादा गुस्से में आ जाती है और यहां पर जैसे ही अभी मन्यू की एंट्री होती है बहुत सारे सवाल अक्षरा पूछने लगती है और अक्षरा के इन सवालों का जवाब जो है वो अभी पापा ने खुद तुम्हें देखा था तुम अभिमन्यू को धक्का दे रहे थे तुम्हें अभिमन्यू को धक्का देते हुए बड़े पापा ने देखा है वो कहती है कि मुझे तुमने प्यार करना सिखाया लेकिन प्यार ने भाना मुझे अभिनो ने सिखाया और तुमने करने वाला है यहां पर आप देख सकते हैं जैसे ही अभीमन्यू आता है वैसे ही अभीर यहां से चला जाता है अभीर जो है वो अभीमन्यू को बिल्कुल भी देखना नहीं चाहता है वो अभीमन्यू के साथ ही नहीं रहना चाहता है ऐसे में वो अभीनों को बहुत करती हुई नजर आ रही है और अक्षा एक बर फिर से अभी मन्यू से काफी नफरत करने वाली है यहां पर अभी मन्यू भी खुद को माफ नहीं करने वाला है क्योंकि उसे असा लगेगा कि यह सब कोछ उसकी वज़े से ही हुआ है अगर वो अभीर को इस तरह से अपने पास जाने की जिद नहीं करता तो अभीर उसे इतनी नफरत नहीं करता और इसी के साथ-साथ अभी नोगी डेथ नहीं होती अभी यहां पर जो है अभी मन्यू बहुत सारी चीज़ें सोचने वाला है और इसके साथ-साथ बहुत सारी गिल्ट में रहने वाला है देखना दल्चस